देखिए, जो पहला चतुष्क है, भैषज चतुष्क, इसके अंदर जो चार चैप्टर है, अभी जैसे हमने दीर्घ दीर्घ पढ़ा, अभी अपामार्ग पढ़ेंगे, फिर इसके बाद हम आरगवती हम पढ़ेंगे, फिर हम क्या कहते हैं इसके बाद षड षड विरेचन शताशीतीय पढ़ेंगे। तो ये सारे चैप्टर रटने के हैं यार। पहला चैप्टर तो काफी अच्छा समझने का भी था, जबकि दूसरे तीसरे चौथे में एक परसेंट भी समझने करेंगे, टोटल रटने का है। पचास महाकषाय आ जाएंगे, जीवनीय बृंहणीय, ये सब इनके नाम, इनके अंदर दस दस चीजें हैं। मैं आपको टिक करा दूंगा, ये याद करना, ये याद कर दूंगा, लेकिन याद कराना तो आपका नाम है, आपका काम है कि मैंने बता दिया कि जीवनी के अंदर ये ये चीज आती है तो वो आपको रटनी पड़ेंगी यार, ठीक है। तो बोर मत फील करना, तो क्योंकि ये बोरिंग चैप्टर है, याद करने के चैप्टर है जो तीन चैप्टर आने वाले हैं। कोशिश करूंगा क्या कहते हैं जितना इजी हो सके इजी करूंगा, लेकिन फिलहाल आपको क्या कहते हैं थोड़ा रटना पड़ेगा, ठीक है। फटाफट मैं स्क्रीन लगाता हूँ, पढ़ते हैं अपन। चलिए अपन बात कर रहे थे अपामार्ग तंडुलियम अध्याय की। तो जो चैप्टर टू है अपामार्ग तंडुलियम अध्याय जो भैषज चतुष्क में आता है, इसके अंदर तीन आइटम आते हैं। पहला है पंच पंचकर्म के द्रव्य आते हैं इसके अंदर। देखिए इसमें आपको एक इंट्रो दे देता हूँ, इसके अंदर अपन क्या क्या पढ़ेंगे। पहला पंचकर्म के लिए द्रव्य है, यानी जो हम पंचकर्म कराते हैं, क्या कहते हैं वमन कराते हैं, विरेचन कराते हैं, तो उसके लिए हम किन किन दवाइयों का प्रयोग करते हैं इसमें बताया जाएगा पहले पॉइंट में। दूसरे पॉइंट में युक्ति, युक्ति मतलब मैंने आपको बताया चैप्टर वन में क्या क्या चैप्टर वन में क्या पदार्थ के पेपर टू में मैंने आपको बताया था फर्स्ट ईयर में युक्ति का महत्व, इसमें अपन, अपन युक्ति के बारे में पढ़ेंगे। हाँ, युक्ति का महत्व इसमें है, लेकिन अगर युक्ति पूछा जाए तो युक्ति चरक सूत्र ग्यारह में है, ध्यान रखेंगे। युक्ति का महत्व यहाँ पर आया है, युक्ति यहाँ पर नहीं आई। फिर यवागु, अट्ठाईस यवागु का वर्णन है, जब यवागु आपको बताऊंगा तब इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन फिलहाल क्या कहते हैं अपन बात कर रहे हैं चैप्टर चैप्टर के इंट्रो की, तो पंचकर्म के बारे में बात आ रही है, पंचकर्म के द्रव्य के बारे में बात आ रही है, युक्ति का महत्व आ रहा है और यवागु आ रहे हैं। कितने यवागु हैं? अट्ठाईस यवागु हैं, ट्वेंटी एट यवागु यहाँ पर आ रहे हैं। अब देखिए चैप्टर का नाम है अपामार्ग तंडुल। सर अपामार्ग तंडुल का मतलब क्या होता है? देखिए अपामार्ग तंडुल का मतलब क्या होता है? भूसी रहित चावल। मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया है। अपामार्ग तंडुल का मतलब क्या होता है? भूसी रहित चावल, यानी हमें चावल लेना है और उसमें से जो बेस्ट पार्ट है, जिसका भूसी वाला हिस्सा है, उसको अलग कर देना है, डेट इज अपामार्ग तंडुल। तंडुल का मतलब नहीं तो बीज होता है, तंदुल का मतलब क्या होता है? बीज। अपामार्ग का बीज, तो डेट इज भूसी रहित चावल। बीज क्या होता है? जैसे मैंने बोला मिगी का बीज, क्या कहते हैं, मैंने बोला मूंगफली का बीज, तो बीज क्या होता है? जो कवरिंग हटा के निकाला जाए। तो चावल कैसे निकलेगा? भूसी को हटा करके, यानी उसके अंदर से जो एक्सट्रैक्ट निकल रहा है, उसके अंदर से जो माल निकल रहा है, डेट इज अपामार्ग तंडुल, या भूसी रहित चावल को अपामार्ग तंडुल बोला गया है। तो चलिए पहला हेडिंग स्टार्ट करते हैं। रटने का ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितना बताऊं उतना ही पढ़ना है, एक्स्ट्रा के चक्कर में मेन मेन पार्ट को मत छोड़ दीजिएगा। जैसे पहला आ रहा है पंचकर्मार्थ द्रव्य संग्रह, पहली हेडिंग है। इसमें देखिए पहला बात करेंगे अपन शिरोविरेचन के बारे में।
इसमें अपामार्ग, एक नाम रखा है अपामार्ग। तो देखिए अपामार्ग, अपामार्ग के लिए चरक सूत्र 25, एक चरक सूत्र 25 है, उसमें एक बात कही गई है अग्र द्रव्य में, अपामार्ग शिरोविरेचना नाम, शिरोविरेचना नाम यानी जब भी अपन शिरोविरेचन कराएंगे तो अपामार्ग उसमें श्रेष्ठ है, अपामार्ग उसमें श्रेष्ठ है। अभी मैं किसी दिन आपको CHAPTER 25 पहले ही बता दूंगा कि आपको ये टेबल याद करनी है, तो किसी दिन कल परसों में आपको CHAPTER 25 जो याद करने का मैं अभी से दे दूंगा, जिससे आप डेली पांच पांच दस दस उसमें जो पॉइंट है उनको याद करते हैं, मजा आएगा उसको याद करने में, एकदम कहानी सी अपा एकदम क्या कहते हैं पॉइंट्स है, एकदम आप गाना गाओगे उसका, अपामार्ग शिरोविरेचना नाम, अपामार्ग क्या कहते हैं आरगवद क्या कहते हैं मृदु विरेचना नाम, चतुरंगुला मृदु विरेचना नाम, कुक्कुटा मासा बल्लया नाम, ये सब क्या कहते हैं दूध, दूध के लिए बोला गया क्षीर, जीवनिया नाम, जल के लिए बोला गया स्तंभनिया नाम। तो ये सब बातें इसमें बोली गई हैं, ठीक है। तो ये सब मैं आपको बता दूंगा कल, जिससे आप इसको याद करें, मजे करें, एंजॉय करें और बताएं अपने लोगों को कि अगर उसको वमन कराना है तो क्या अच्छा है, विरेचन कराना है तो क्या अच्छा है, पित्त बढ़ गया है तो क्या अच्छा है, वात बढ़ गया है तो क्या अच्छा है। जैसे मैंने बोला अपामार्ग शिरोविरेचना नाम, तो अगर आपको किसी का शिरोविरेचन कराना तो किसका प्रयोग करोगे, अपामार्ग का। तो जैसे मैंने बोल दिया क्या कहते हैं अपामार्ग शिरोविरेचना नाम, तो जो अपामार्ग है शिरोविरेचना नाम मतलब, नाम मतलब श्रेष्ठ, अपामार्ग शिरोविरेचन के लिए श्रेष्ठ है। चतुरंगुला मृदु विरेचना नाम, चतुरंगुल जो है मृदु विरेचन के लिए श्रेष्ठ है। स्नूही तीक्ष्ण विरेचना नाम, स्नूही तीक्ष्ण विरेचन के लिए श्रेष्ठ है, ठीक है। तो आपको ये सब बातें पता होनी चाहिए। कब पता होंगी, जब मैं कल आपके सामने CHAPTER 25 की थोड़ी सी बातें कर लूंगा। तो पहले इसमें बात करी गई है किसके बारे में, शिरोविरेचन के बारे में। अब देखिए शिरोविरेचन के लिए क्या बोला कि जितना मार्क कराऊंगा उतना ही पढ़ना, एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना। इसमें काफी सारे नाम दिए गए हैं, अगर आप याद करना चाहें, बिल्कुल याद नहीं करना, मैं बोलूंगा एक्स्ट्रा में भी याद नहीं करना, समय बचे फिर भी याद नहीं करना, कुछ याद नहीं करना आपको, जीरा, अजगंधा, पीलू का बीज, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, कुछ नहीं। आपको एक नाम याद करना है, अपामार्ग का बीज और पीपली, अपामार्ग का बीज और पीपली, बस सिंपल ये दो नाम याद करने। और ये नीचे की लाइन में आएंगे, और नीचे की लाइन में आएंगे तो लिख रहा है लवण द्वयम, नीचे की लाइन में क्या लिख रहा है लवण द्वयम, तो लवण द्वयम को मार्क करेंगे। इसमें दो लवण का प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो आपको मार्क करना है लवण द्वयम, कौन कौन से, सेंधो नमक, कौन सा, सेंधा नमक और काला नमक। तो आपको मार्क करना है कि दो नमक आए, सेंधा और काला नमक। फिर लास्ट में एक लाइन लिख रही है, गौरवे सिरसम सूले पीन से अर्धाव भेदक। गौरवे अगर किसी का सिर भारी हो रहा है, सिरसा सूले किसी के सिर में पेन हो रहा है, सूल हो रहा है, पीन से जुकाम है, राइनाइटिस है, अर्धाव भेदके हेमिक्रेनिया आधे सर में पेन है, ठीक है। तो ध्यान रखना है, माइग्रेन बोलते हैं और इसको कहते हैं हेमिक्रेनिया बोलते हैं, मतलब आधे सर में पेन होता है, डेट इज अर्धाव भेदका। गौरवे सर भारी हो रहा है, सिरसा सूले सिर में सूल हो रहा है, पीनसा जुकाम हो रहा है, राइनाइटिस, अर्धाव भेद के हेमिक्रेनिया, इन सब इन सब कंडीशन में अपन क्या कराते हैं, शिरोविरेचन कराते हैं। और शिरोविरेचन में किसका प्रयोग करते हैं, अपामार्ग का। तो किस किस में कराते हैं अपन शिरोविरेचन, गौरव में, सिरसम सूले में, पीनस में, अर्धा वेदक में। ये लाइन, ये श्लोक आपको याद करना है इतना सा, कौन सा, गौरवम सिरसम सूले पीनसे अर्धाव वेदक, ये श्लोक इतना सा याद करना है। और ये नाम याद करने, कृमि, अपस्मारे ग्रहण नासे 99% अगर आप इसको याद कर लें, इसको याद कर लें, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। इसके अलावा कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है एक्स्ट्रा करने की। तो ध्यान रखना, गौरवम सिरसम शूले पीना से अर्धाव भेदक, सिंपल, खेल खत्म। आगे बढ़ेंगे अपन फटाफट। आगे देखिए, नीचे आएँगे विमर्श में। विमर्श में कुछ इंपॉर्टेंट अच्छी अच्छी बातें दी गई हैं। लिख रहा है सिर शुद्धि के लिए शिरोविरेचन। अगर आपको किसी की सिर की शुद्धि करनी है तो शिरोविरेचन कराएँगे, किसी की आमाशय की शुद्धि करनी है तो वमन कराएँगे, किसी के पश्चिम आमाशय की शुद्धि करनी है तो विरेचन कराओगे, पक्वाशय की शुद्धि करनी है तो निरूहण और अनुवासन बस्ती देंगे। ये पॉइंट आए थे तो मैंने हाईलाइट कर दिए। इसके अलावा आप कुछ और नहीं पढ़ना सिवाय क्या कहते हैं हाईलाइटेड पॉइंट्स के। अब देखिए दो, एक द्रव्य गुण की बात लग दी, मुझे अच्छी लगी थी यहाँ पर। एक होता है मधुक, एक होता है मधुक और एक होता है मधुक। मधुक होता है महुआ, मधुक होता है महुआ और मधुक होता है मुलेठी। द्रव्य गुण की चीज है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, लेकिन हाँ जो मेरे चरक में क्या कहते हैं मधुक के मुलेठी के बारे में आया था, इसलिए मैंने मधुक भी लिख दिया कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि is Madhuk and Madhuk is same, no, both are different. Madhuk महुआ है और मधुक मुलेठी है। सिंपल, आगे बढ़ेंगे अपन। अब देखिए वमन की बात आती है। पहला पॉइंट क्या था? शिरोविरेचन। दूसरा क्या है? वमन। तो वमन के लिए क्या श्रेष्ठ है? आपको पता ही है, मदन फल। क्या है मदन फल? पहला पॉइंट देखेंगे, मदन फल वमन द्रव्यों में श्रेष्ठ माना गया है। तो देखिए इधर भी लिख रहा है पहला मदन फल। श्लोक में भी सबसे पहला नाम आया है मदनम मधुकम। मधुकम मतलब मुलेठी। मदनम मधुकम निम्बम। निम्बम मतलब नींबू नहीं है, नीम है। जीमूतम वंदाल कृतवेदनम। कृतवेदनम का मतलब क्या होता है? तीखी तरोई, जो तोरई होती है दैट इज़ तीखी तोरई। फिर है पीपली कोटजा, पीपली कोटजे अक्षवाकुलम। तो आपको ध्यान करना है दो तीन नाम, एक तो मदन फल, एक मुलेठी, एक नीम, ये तीन नाम आपको ऊपर से याद करने हैं बस। और नीचे लास्ट में लिख रहा है भिषकम देहिम दूष्यम। इसका मतलब क्या है कि Doctor को इन द्रव्यों का प्रयोग करना है और ध्यान रखना है कि रोगी को नुकसान ना पहुँचे। यानी इन द्रव्यों का प्रयोग करना, ध्यान रखना है कि रोगी को किसी प्रकार की हानि ना पहुँचे। क्या होता है जब अपन पेशेंट को वमन कराते हैं तो उसको बहुत स्पीड से वेग आता है, तो जिस कारण क्या होता है कभी कभी उसकी कहते हैं जो आरबीसी होती है, ब्लड होता है, बाहर निकलने लग जाता है, तो वेग बहुत तेज होता है। तो Doctor को बोला गया है, भिषक को बोला गया है कि आपको ध्यान रखना है कि रोगी को, जो पेशेंट है उसको नुकसान नहीं होना चाहिए, नहीं तो तुम Doctor किस बात के, ठीक है। आगे देखेंगे तो विमर्श की बात करी गई है, लिख रहा है मदन फल वमन द्रव्यों में श्रेष्ठ माना जाता है, मुलेठी का क्वाथ वमन कारक होता है और नीम गंगाधर के मत से इसकी छाल का क्वाथ अपन वमन में प्रयोग करते हैं। यानी बताया गया कि वमन में आप क्या क्या ले सकते हैं, तो बताया जा रहा है कि वमन में श्रेष्ठ क्या है, मदन फल है। मुलेठी को भी आप वमन में करा सकती हो प्रयोग। और जबकि जो गंगाधर है, एक आचार्य हैं गंगाधर थे मतलब, उन्होंने नीम का प्रयोग करने के लिए बताया, यानी नीम को आप वमन के लिए ले सकते हो, मुलेठी को ले सकते हो, मदन फल को ले सकते हो, लेकिन श्रेष्ठ क्या है, मदन फल है। लेकिन लास्ट में उन्होंने एक बात और बोले, बोली गई है, क्या बोली गई है, एला को गुणों में वमन नाशक बताया गया है। एला को वमन नाशक मतलब वमन को रोकता है, यानी छर्दी जहां भी अंग लग जाएगा मतलब रोकना।
मैंने बोल दिया शुक्रग्न, शुक्र का नाश करने वाला, मेदग्न, मेद का नाश करने वाला, कृमिघ्न, कृमि का नाश करने वाला, कुष्ठग्न, कुष्ठ का नाम नाश करने वाला। ठीक है, तो वो ध्यान रखना जहां भी अग्नि लग जाएगा मतलब उस चीज को खत्म कर रहा है। तो देखिए एला, एला का मतलब होता है छोटी इलायची, एला मतलब छोटी इलायची। तो लिखा गया है कि एला को गुणों में वमननाशक माना गया, यानी जो एला होती है वो क्या कहते हैं उल्टी को रोकती है। आप खुद देखिए आपका जी घबरा रहा होता है, आपको वॉमिटिंग या नोजिया टाइप की फीलिंग आ रही होती है, तो आप इलायची खा लेते हो, जिससे क्या होता है आपका जी घबराना बंद हो जाता है। तो आप ऐसे ध्यान रख लो कि एला को गुणों में वमननाशक माना गया है। चलिए आगे बढ़ेंगे, इससे ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना है इसमें। अब देखिए अब आती है विरेचन, शिरोविरेचन हो गया, वमन हो गया, अब बात आती है विरेचन की। तो विरेचन के लिए देखिए लिख रहा है त्रिवता, त्रिवता मतलब सफेद निसोत, त्रिफला, दंती पर लिख रहा है नीलनी सप्तला। नाम कौन कौन से याद करने हैं? देखिए एक तो त्रिवता, फिर त्रिफला, फिर दंती, फिर दंती के साथ आपको एक नाम याद करना है कंपिलक। क्या नाम याद करना है? कंपिलक। अब देखिए याद कैसे करेंगे, सबसे पहले त्रिवता त्रिफला एक साथ, त्रिव्रता त्रिफला एक साथ, फिर दंती द्रवंती एक साथ, दंती द्रवंती एक साथ, दंती ऊपर है, दंती नीचे वाली लाइन में है, फिर द्राक्षा, त्रिफला त्रिवता या त्रिव्रता त्रिफला, फिर दंती द्रवंती द्राक्षा, तीन दा है, दंती द्रवंती द्राक्षा, दंती द्रवंती द्राक्षा। द्राक्षा का मतलब होता है मुनक्का, द्राक्षा का मतलब क्या होता है मुनक्का। तो वो ध्यान रखना है त्रिवताम त्रिफलाम दंती द्रवंती द्राक्षा कंपिलक। बस आपको छह नाम याद करने हैं, त्रिवता त्रिफला दंती द्रवंती द्राक्षा और कंपिलका। कब यूज होते हैं? पक्वाशय गते दोषे वृक अर्थ प्रयोजन थे। जब भी आपको पक्वाशय में कोई दोष होगा तो आप विरेचन के लिए इसका प्रयोग करेंगे। अब देखिए इधर मैंने साइड में लिख दिया स्नोही तीक्ष्ण विरेचन के लिए, आरगवद सुख विरेचन के लिए। आरगवद को ही चतुरंगुल बोलते हैं, द्रव्य गुण में बताया जाता है कि जो आरगवद है उसी का नाम चतुरंगुल होता है और उसको बोला जाता है मृदु विरेचना नाम। जो त्रिवत होता है श्रेष्ठ विरेचा नाम करा कहलाता है। तो देखिए नीचे लिख भी रहा है जो त्रिवत होता है सभी विरेचन द्रव्य में श्रेष्ठ माना गया है, इसलिए चरक सूत्र पच्चीस में इसके त्रिवत के लिए आया है त्रिव्रत श्रेष्ठ विरेचना नाम। अब नीचे लिख रहा है विरेचनम पित्त हराना नाम, ये भी क्या कहते हैं चरक सूत्र पच्चीस में लिख रहा है विरेचन पित्त हराना नाम, मतलब विरेचन जो होता है पित्त हरने में श्रेष्ठ होता है। जहां भी मैं बताया था आम आ जाएगा, नाम आ जाएगा, मतलब श्रेष्ठ। विरेचनम पित्त हराना नाम, वमनम कफ हराना नाम, बस्ती वात हराना नाम। ठीक है, चलिए अब आती है आस्थापन बस्ती। एक नाम याद करोगे बस उसमें सिर्फ एक, पाटला। आस्थापन बस्ती क्या नाम याद करोगे आप? पाटला। तो लिख रहा है उदावर्त, किसी को अगर उदावर्त हो रहा है किसी के शरीर में, नहीं उल्टा घुमाव, यानी जिस वेग को नीचे से निकलना चाहिए था, या मतलब जिस अनु अनुवासन, मतलब आप कह सकते हो कि उसका अनुलोमन होना चाहिए था, लेकिन उस दोष का अनुलोमन के ना होकर के प्रतिलोमन हो रहा है, मतलब जिस मार्ग से निकलना चाहिए था उस मार्ग से ना निकल के अगर विपरीत मार्ग से निकल रहा है वेग, तो आप आस्थापन बस्ती देंगे या निरूहन बस्ती भी दे सकते हैं। और उसके लिए आप किसका प्रयोग करेंगे? पाटला का प्रयोग करेंगे।
ठीक है, तो उदावर्त है विबंधेशु, विबंध मतलब कॉन्स्टिपेशन हो रहा है तो भी आप आस्थापन बस्ती देंगे और पाटला का प्रयोग करेंगे। ठीक है, बस इतना ही। आगे बढ़ेंगे, अनुवासन बस्ती, अनुवासन बस्ती भी क्या कहते हैं आप बेसिकली क्या कहते हैं आस्थापन वाला तो पाटला ही ले लेंगे, इसमें भी, इसमें कोई नई बात नहीं है। ठीक है, सिंपल, ज्यादा कुछ डिटेल में नहीं आना, जितना इतना बता रहा हूँ उतना ही पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं है इसमें ज्यादा। फिर लिख रहा है पूर्व कर्म, आपको पता ही है कि पूर्व कर्म में क्या होता है, स्नेहन स्वेदन होता है, यानी जब भी आप पंचकर्म कराओगे तो उससे पहले आपको स्नेहन स्वेदन कराना है, जिससे दोष मृदु होकर के हमारे अगर शाखा में चले गए तो शाखा से कोष्ठ में आ जाए, अगर कोष्ठ में आ जाएंगे तो उनको इजीली हम औषध द्रव्यों का या पंच का पंच द्रव्यों का सेवन करा करके बाहर निकाल सकती हैं। अगर आमाशय में है तो वमन द्रव्य दे करके वमन करा देंगे, अगर पक्वाशय में है तो वस्ती द्रव्य देके आस्थापन निरूहण से निकाल देंगे, पश्चिमाशय में तो विरेचन करा देंगे। यानी आपको क्या करना है, दोषों को स्नेहन स्वेदन करा के मृदु करके उनको आमाशय या कोष्ठ में ले आना है। जब कोष्ठ में आ जाएंगे तो इजीली निकल जाते हैं, शाखा से निकालना मुश्किल होता है। इसके लिए आचार्य ने एक उपमा भी दी थी कि जिस तरीके से कच्चा फल निकालने से कच्चे फल से रस नहीं निकलता, अगर आपने कोशिश करी तो कच्चा फल जो होता है नष्ट हो जाता है, उसी तरीके से जो शरीर में दोष होते हैं अगर आप उनको बिना स्नेह स्वेदन के निकालने का प्रयास करते हैं तो आपके शरीर का भी विनाश हो जाता है। फिर नीचे लिख रहा है युक्ति का महत्व। देखिए पहला पॉइंट हमारा कंप्लीट हो चुका है पंचद्रव्य, यानी कि पंचकर्म के द्रव्य हम पढ़ चुके हैं। नंबर टू है युक्ति का महत्व, नंबर थ्री आपका पॉइंट है यवागु। तो युक्ति का महत्व क्या कहते हैं, पर आप नंबर टू पॉइंट पे आ चुके हैं, तो लिख रहा है मात्रा काल आश्रय युक्ति। देखिए युक्ति क्या होती है, युक्ति का मतलब क्या है कि आपने सिर्फ औषधि का ज्ञान होने से ही कोई Doctor नहीं बन जाता। देखिए औषधि का ज्ञान हर किसी को होता है, मेडिकल स्टोर वालों को भी होता है। जरूरी है कि आपको औषधि के ज्ञान के साथ साथ उसकी मात्रा का ज्ञान, उसके काल का ज्ञान, उसकी प्रकृति का ज्ञान, उसकी ऋतु का ज्ञान, उसके बल का, उसके वीर्य का, इन सब का ज्ञान जरूरी है कि ये औषधि कितनी उष्ण है, कितनी तीक्ष्ण है, कहीं पेशेंट को नुकसान ना कर दे, मात्रा ज्यादा ना हो जाए, पेशेंट पे हैवी डोज ना हो जाए। तो युक्ति का महत्व क्या होता है कि जो मात्रा मात्रा में देनी है, काल समय देख करके कि ये कहते हैं सुबह देनी है, शाम को देनी है, कहीं पित्तज प्रकृति का व्यक्ति तो नहीं है कि अपन दोपहर में दे दें, ग्रीष्म ऋतु चल रही हो, आश्रय युक्ति, इन सबको देख करके जो होता है डेटिक युक्ति। तो युक्ति किसके काम आती है, जब भी आपको किसी औषधि की मात्रा निर्धारित करनी है, डिसाइड करनी है, काल डिसाइड करना है, तो आप युक्ति को यूज में लाते हैं। ठीक है, और बताया गया है कि जिस वैद्य को, जिस Doctor को युक्ति पता है, ये जो वैद्य युक्ति को जानता है वो ही सर्वश्रेष्ठ वैद्य होता है और वो ही हमेशा अपने चिकित्सा कर्म से मरीजों का उद्धार करता है। आगे बढ़ेंगे, नंबर थ्री पॉइंट आ चुका है, अट्ठाईस यवागु का वर्णन, most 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 important point, ये याद करने का है। टोटल टोटल 28 यवागु हैं, 28 यवागु हैं। भेषज में पढ़ेंगे आप यवागु का निर्माण, फिलहाल अपन बात करते हैं यवागु के लिए। ठीक है, चलिए तो जिससे पहले यवागु से बात करें, आ जाइए दो मिनट के लिए चैट सेक्शन। यहां तक की बात आपको क्लियर है? क्लियर है यहां तक की बात? कोई किसी को समस्या यहां तक? चलिए ठीक, तो अपन बात करते हैं अट्ठाईस यवागु के वर्णन के बारे में। तो अट्ठाईस यवागु, सबसे पहले मैंने थोड़ा सा आपको यवागु के बारे में बता देता हूँ। देखिए यवागु क्या होता है, एक होता है मंड, एक होता है पिया। तो देखिए क्या होता है, चावल होते हैं, चावल हम सब लोग घर पे चावल खाते हैं, चावल बनाते हैं। अगर चावल में चौदह गुना पानी डाला जाए, ठीक है, चौदह गुना पानी डाला जाए और क्या करा जाए, उसमें से जब चावल बन जाए, जब चावल बन जाए तो उसमें से पानी को अलग कर दें और चावल को अलग कर दें, चावल के दानों को अलग कर दें और पानी को अलग कर दें, तो जो पानी बनता है डेट इज मंड, उसको अपन क्या बोलते हैं, मंड बोलते हैं। यानी हमने क्या करा, जितने चावल थे उसका फोर्टीन टाइम्स वाटर लिया, उसको हमने बॉयल करा, जब चावल आपके बन गए तो चावल को और उस पानी को अलग कर लिया, और क्या करा, जो पानी निकला उसको जितना पानी बना डेट इज मंड, सिर्फ पानी पानी मंड। और अगर पानी में वो चावल भी डाल दी जाए डेट इज पिया। तो मंड और पिया में क्या अंतर रहता है, मंड और पिया दोनों में ही चौदह गुना फोर्टीन टाइम्स वाटर रहता है। फर्क क्या रहता है, मंड में सिर्फ और सिर्फ पानी रहता है, सिर्फ और सिर्फ जल रहता है, जबकि पिया में चावल के दाने भी रहते हैं। ठीक है, तो लिख रहा है, आपको पता है कि जब भी हम पंचकर्म कराते हैं तो जो व्यक्ति होता है वो कमजोर हो जाता है, क्षीण हो जाता है, यानी उसकी अग्नि, उसका बल, ये सब कम हो जाता है। तो उसकी अग्नि को, उसके बल को रिस्टोर करने के लिए अपन संसर्जन कर्म, एक क्या कहते हैं, खाने का, खाने पीने का एक ट्रीटमेंट, एक कह सकते हो प्रोसीजर होता है, उसको फॉलो अप कराते हैं कि कुछ दिन तक हम पिया देते हैं, फिर विलेपी देते हैं, फिर अकृत यूज देते हैं, फिर कृत यूज देते हैं, इतने दिनों तक। डेट इज द संसर्जन कर्म, जिसपे अपन मंड का, पेया का, इन सब का प्रयोग करते हैं। विलेपी का डिटेल में आप मैसेज में पढ़ोगे इन सब के बारे में, ये मेरा टॉपिक नहीं है लेकिन यहाँ पर आया था इसलिए मैंने बता दिया। या फिर आप इसको कल्प स्थान, सिद्धि स्थान पढ़ोगे, जब अपन डिटेल में पंचकर्म वहां पर डील, डील करेंगे। तो यहाँ पर इतना सा पॉइंट है कि जब भी आप पंचकर्म कराओगे तो उसके बाद अग्नि कम हो जाएगी, जब अग्नि कम हो जाएगी तो आप संसेचन कर्म को फॉलो अप कराओगे, संसेचन कर्म जब भी आप फॉलो कराओगे तो उसमें पिया यवागु का आप फॉलो करोगे। एक श्लोक आया नीचे, अन्नम पंच गुणे तोय। देखिए जब भी आप जो अन्न है उसे पांच गुना पानी मिलाओगे, ठीक है, तो क्या बनता है, तोय बनता है। ठीक है, फिर लिख रहा है यवागु, यवागु में छह गुना पानी मिलाना पड़ेगा। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप पांच गुना पानी मिलाओगे तो उसको अन्न बोलते हैं, छह गुना मिलाओगे तो यवागु बोलते हैं, चतुर्दश चौदह गुना मिलाओगे तो मंड बोलते हैं, और चार गुना मिलाओगे तो विलेपी बोलते हैं। दोबारा सुनेंगे, अन्न के लिए पांच गुना, यवागु के लिए छह गुना, और मंड के लिए चौदह गुना, विलेपी के लिए चार गुना। तो लिख देता हूं ऊपर चार, चार किसके लिए, विलेपी के लिए, पांच किसके लिए है, अन्न के लिए, छह कितने के लिए है, यवागु के लिए, और चौदह किसके लिए है, मंड के लिए। तो देखिए आप ऐसे लिख सकते हैं चार पांच छह चौदह। चार किसके लिए आपको पता है, विलेपी के लिए, तो ऊपर विलेपी लिख देंगे। पांच किसके लिए, अन्न के लिए, छह किसके लिए, यवागु के लिए, और चौदह किसके लिए है? मंडे के लिए। तो हमने एक राइमिंग बना ली थी, विलेपी अन्न यवागु मंड, विलेपी अन्न यवागु मंड। हम तो इस तरीके का गाना गाते थे, पूरे बैच में घूमते रहते थे, आपको भी यही करना है, एक सॉन्ग बना लेना है, विलेपी अन्न यवागु मंड। अभी आप सब लोग अपने बैच वाले अपने रूममेट से बोलिए, अभी बोलिए आप लोग विलेपी अन्न यवागु मंड। बगल वाला भी बोले कि ये तो आज पागल हो गया, यानी क्या बात बोल रहा है, लेकिन उसको ये नहीं पता कि आपने भेषज के एक टॉपिक, एक कल्पना याद कर ली कि विलेपी में चार गुना, अन्न में पांच गुना, यवागु में छह गुना, मंड में चौदह गुना। ये अक्सर हम याद नहीं कर पाते, भूल जाते कि मंड में कितना है, यवागु में कितना है। और मैं तो एक बात और बोलता हूँ आपके लिए इतनी मजेदार, कि आप मंड की स्लैश लगा करके बोल दो पेया, ठीक है, मंड की स्लैश लगा करके क्या बोल दो पेया, ठीक है। जब आप क्या कहते हैं मंड की स्लैश लगा कर पेया बोल दोगे तो उससे ये भी क्लियर हो जाएगा कि पेया में भी चौदह गुना होता है। फर्क क्या है, मंड में सिर्फ पानी है, पेया में चावल के दाने भी रहेंगे। तो क्या बोलोगे आप, विलेपी अन्न, विलेपी अन्न यवाकू मंड, विलेपी अन्न यवागु मंड। और चार नंबर से शुरू करोगे, चार नंबर, पांच नंबर, छह नंबर, और लास्ट में भी चार पे खत्म हो रहा है, चार पांच छह चौदह, विलेपी अन्न यवागु मंड। सिंपल। चलिए आगे बढ़ते हैं, उम्मीद है थोड़ी सी बहस मैंने बता दी होगी। चलिए तो ये श्लोक मैंने आपको बता दिया। नीचे लिख रहा है सिकते वे रही तो मंड पिया सिक्तम संबिता, सिकते भी रही तो, सिक्त मतलब चावल, सिक्त मतलब चावल, सिकते भी रही तो मंडा, जो मंड होता है उसमें चावल नहीं देखते। ये भेसज में डिटेल में आएगा, लेकिन यहाँ पर आया तो मेरा मन नहीं कर रहा कि मैं इसको आपके सामने छोड़ के जाऊं। तो लिख रहा है सिकते भी रही तो मंडा, यानी जो मंड होता है उसमें सिक्त यानी चावल रहित मतलब नहीं होते। पेया सिक्त संबिता, जबकि पेया में सिक्त होता है। यवागु बहु सिक्ता, यवागु में बहु मतलब बहुत ज्यादा चावल होते हैं। सियाद विलेपी विरल द्रवा, और जबकि जो विलेपी होती है इसमें विरल बहुत कम होता है द्रव। देखिए आप खुद देखिए जो विलेपी थी इसमें चार गुना द्रव है, विलेपी में चार गुना है, तो इसमें लिख रहा है विलेपी विरल मतलब बहुत कम द्रव, ठीक है, सिंपल बात खत्म। आगे अपन लिख रहा है शूल, पहला यवागु आता है शूलनाशक। अट्ठाईस यवागु से पहला यवागु अब शुरू हो रहा है। अब तक सिर्फ हमने यवागु के बारे में पढ़ा कि यवागु क्या है क्या नहीं है, अब तक पहला यवागु शुरू नहीं हुआ था, अब पहला यवागु शुरू हो रहा है, डेट इज शूलनाशक यवागु। देखिए शूलनाशक मतलब किसी को कहीं भी शूल हो रहा है, पेन हो रहा है, तो आप किस यवागु को सेवन कराओगे? तो आ रहा है पिपली पिपली मूला चब चित्रक नागरे, पिपली पिपली मूला चब चित्रक नागरे, ये नाम याद करना है, इसी को अपन पंचकुल बोलते हैं। जिन लोगों ने द्रव्य गुण पढ़ना या भैंस रस्सा से पढ़ना चालू कर दिया उनको पता चल गया वो पिपली पिपली मूल चब चित्रक नागरे, इसी को पंचकोल बोलते हैं। पंचकोल क्यों बोला जाता है कि इसमें पांच द्रव्य है और पांचों को एक एक कोल की मात्रा में लेना है, पांचों को एक एक कोल की मात्रा में लेना है। ये सब आप कहते हैं मान प्रकरण में पढ़ोगे कि कोल क्या होता है, तोला क्या होता है, कर्ष क्या होता है, ग्राम कितने तोले के बराबर होता है, तो ये सब आप क्या कहते हैं मान प्रकरण भेषज के प्रकरण में पढ़ेंगे। तो फ़िलहाल आपको याद करना है शूलनाशक यवागु, इसके अंदर क्या आते हैं, पंचकोल आते हैं। पंचकोल में क्या क्या आता है, पिपली, पिपली मूल, चब्बे चित्रक नागरे। लास्ट में अट्ठाईस यवागु की एक ऐसी ट्रिक दे दूँगा मैं आपको कि आपको किताब ही नहीं पलटनी पड़ेगी, बस एक पेज देख लीजिएगा पेपर में पाँच मिनट, पूरे पेज में CHAPTER टू खत्म, पूरे पेज में CHAPTER थ्री खत्म। ऐसे पेज में आपके तैयार कर रहा हूँ, थोड़ा टाइम लग रहा है पेजों को बनाने में, लेकिन पेज जल्दी मैं आपके सामने कल पेज कर रहा, क्या कहते हैं इसका पेज तो खैर मेरे पास अभी भी है, लेकिन मैं आज चाह रहा हूँ कि पूरी किताब पढ़ा दूँ। इसके बाद देखिए पेज, देखिए शॉर्ट पे अपन लास्ट में जाएँगे। देखिए ये पेज है, इसमें सब मैंने लिख रखे हैं इंपोर्टेंट। जैसे पहला है शूलनाशक यवागु, तो लिख रहा है पीपली, पीपली मूल, चब्बे चित्रक नागरे, पंचकुल इसको बोलते हैं। यानी आप कह सकते हैं कि लास्ट में आपको एक ऐसा पेज दे दूँगा कि आप इसको याद कर लोगे, आपका काम हो जाएगा। लेकिन अभी तो अपन हाई लेवल से पढ़ना शुरू कर रहे हैं, तो सबसे पहले अपन किताब पूरी करते हैं, ये तो लास्ट में हमको पढ़ना ही है। देखिए शॉर्ट, शॉर्ट पढ़ना सबसे आसान होता है, नोट से पढ़ना सबसे आसान होता है। तो हम तो अपन अपना लेवल ऊपर करके चल रहे हैं कि जिससे हम कठिन तो पढ़ रहे हैं, आसान पढ़े तो समझ में आ ही जाएगा, कठिन समझ में आ गया तो आसान तो समझ में आ ही जाएगा। तो अपना लेवल अभी से ऊँचा रखो आप लोग, ठीक है, कॉन्फिडेंस में रहो, एकदम मस्त रहो और पढ़ते चलो बस, ठीक है। तो पहला बात था शूलनाशक यवागु, कहीं किसी को दर्द हो रहा है, शूल हो रहा है, तो आपको क्या करना है, क्या कहते हैं बेसिकली शूलनाशक यवागु का सेवन कराना है। इसमें क्या आएगा, पंचकोल आएगा। पंचकोल कौन कौन सा है, पिपली है, पिपली मूल है, चब्बे है, चित्रक है, नागर है, ठीक है। अब ये मत पूछना पिपली क्या होती है प्लीज, क्योंकि ये मेरा काम नहीं होता ना पिपली क्या होती है, ये आपको द्रव्य गुण वाला भी नहीं बताएगा पिपली क्या होती है, बस आपको द्रव्य का क्या कहते हैं बॉटनिकल नेम बता देगा, फैमिली बता देगा, जो आपको याद खुद ही करनी पड़ेगी, ठीक है। तो को ध्यान करना है शूलनाशक यवागु क्या चीज आती है, पिपली, पिपली मूल, चब्बे चित्रक नागरे, जिसको पंचकोल बोला गया है। पाँच द्रव्य होते हैं, सबको एक एक कोल बराबर मात्रा में लिया जाता है, जिस कारण इसको पंचकोल बोला गया है। ये क्या करता है, शूल को खत्म करता है। इसके साथ साथ ही शूल को खत्म होने के, के साथ साथ ही ये अग्नि दीपक होता है, ठीक है। अग्नि दीपक यानी अग्नि को भी बढ़ाता है, किसी की अग्नि बंद हो गई है। नंबर टू पाचनी और ग्राही पेया, चलिए ये भी मैं आपको बता देता हूँ। नंबर टू यवागु, पहला यवागु हो चुका है। कौन सा यवागु था पहला? शूलनाशक यवागु, याद हो जाने चाहिए। आज मैं गिनती की ज्यादा नहीं पढ़ाऊँगा, अट्ठाईस में से पाँच या चार पढ़ाऊँगा बस, ठीक है। आज की क्लास थोड़ी छोटी रखूँगा मैं, हालाँकि एक घंटा होने वाला, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कल अपन इस CHAPTER कंप्लीट कर लेंगे। तो दूसरा आ रहा है पाचनी तथा ग्राही पेया, पाचनी और ग्राही पेया। देखिए मतलब जो पाचन करे, पाचनी और ग्राही मतलब जो ग्राही मतलब किसी को अगर डायरिया हो गया है तो ग्राही करे मतलब रोक के रखे। तो कौन कौन सी ये पाचनी और ग्राही पेया में क्या क्या आता है, तो याद करना है आपको TBC DD, TBC DD. T से क्या है आपको याद करना है तक्र, टी से क्या है तक्र, बी से क्या है बिल्व, सी से क्या है चांगेरी, डी से क्या है ददित, और दूसरे डी से क्या है डाड़िम। अब अगर आप देखोगे टी, टी से क्या मैंने बोला तक्र, तक्र आ गया, बी से क्या बोला बिल्व, बिल्व आ गया, सी से क्या बोला चांगेरी, चांगेरी आ गई, डी से ददित और डी से डाड़िम। अगर आप इसको ऐसे याद करना चाहो ऐसे याद कर लो। अगर आप क्या कहते हैं, अगर अपने कैपेसिटी के श्लोक की लाइन को डायरेक्ट याद कर लोगे तो आप डायरेक्ट याद कर लो, डायरेक्ट से याद करोगे ददित बिल्व चांगेरी तक्र डाड़िम साधता, ऐसे याद कर लो, नहीं तो टीबी सी डी डी ये, इससे आप नहीं बोलोगे टीबी सी डी डी। फिर आती है पंचमूल, पंचमूल देखिए अगर किसी को वातज अतिसार है, ये तीसरा यवागु है, अगर किसी को वातज अतिसार है तो अपन क्या यूज़ करेंगे वातज अतिसार में? तो अपन क्या करेंगे, लघु पंचमूल का प्रयोग करेंगे। दोबारा सुनेंगे, तीन बताए, शूलनाशक यवागु, पाचनी तथा ग्राही प्रिया या पाचनी तथा ग्राही यवागु, और तीसरा वातज में क्या यूज़ करोगे वातज अतिसार में? पहला शूलनाशक यवागु में क्या प्रयोग करोगे, पंचकुल का प्रयोग करोगे। पाचनी और ग्राही प्रिया में क्या प्रयोग करोगे, टीवीसीडीडी, क्या कहते हैं, टी से क्या हो गया आपका, तक्र हो गया, बी से क्या हो गया, बिल्व हो गया, सी से चांगरे, डी से ददित और डी से डाड़िम, इनका प्रयोग करोगे पाचनी के लिए। और जबकि वातज अतिसार में आपके प्रयोग करोगे पंचमूल, लघु पंचमूल का प्रयोग करोगे। आगे बढ़ जाते हैं थोड़ा सा, आगे लिख रहा है पित्त श्लेष्मिक अतिसार अग्नि पेया। अगर किसी को पित्त श्लेष्मिक यानी कफ पित्तज या पित्तज कफज अतिसार हो गया तो आप क्या प्रयोग कराओगे? तो देखिए पित्त और श्लेष, पित्त और श्लेष्मा, तो पी से पित्त, पी से प्रश्न पढ़नी, पी से पित्त, पी से प्रश्न पढ़नी, सा से श्लेष्मा, सा से शाल पढ़नी। तो पित्त श्लेष्मिक में दो नाम याद करोगे, शाल पढ़नी, प्रश्न पढ़नी। और जिसको अच्छी तरीके से याद करना आता तो ये पूरी लाइन याद करोगे इतनी सी, शाल पढ़नी बला बिलवे प्रश्न पढ़ने, शाल पढ़नी बला बिलवे प्रश्न पढ़ने। और जिसको इतना याद नहीं हो रहा तो पित्त श्लेष्मिक में पित्त से पा से पी, यानी यह कह सकते हो पा से पी, पा से पित्त और पा से प्रश्न पढ़नी, सा से श्लेष्मिक, सा से शाल पढ़नी। तो श्लेष पढ़, शाल पढ़नी, प्रश्न पढ़नी। और जिसको अच्छे से याद हो जाता है शाल पढ़नी बला विलवे प्रश्न पढ़निया, किसमें प्रयोग करोगे? पित्त श्लेष्मिक अतिसार में। किसी को अतिसार हो गया, डायरी हो गया है, उसका ओरिजिन क्या है? पित्त श्लेष्मिक यानी कफज पित्तज, तो आप क्या प्रयोग करोगे? शाल पढ़नी बला विलवे प्रश्न पढ़निया। अगर अगला है फिफ्थ नंबर का रक्त सार अतिसग्नि, अगर किसी को रति रक्त अतिसार अग्नि है, यानी कि किसी को अतिसार है और रक्तज अतिसार है, आगे जाके मैं आपको अतिसार के प्रकार पढ़ाऊँगा थर्ड ईयर में चरक में, उसमें आएगा और रोग निदान में भी आएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि रक्त अतिसार जो होता है उसमें आप क्या प्रयोग करोगे? पयस से अर्ध उदके चा छागे, इतना से याद करना है, पयस से अर्ध उदके चा छागे, पयस से, पयस से का मतलब होता है दूध, पयस से का मतलब क्या होता है? दूध, अर्ध आधा, ओदका पानी, छागे बकरी, छागे का मतलब क्या होता है? बकरी, यानी पयस से दूध अर्ध पानी, यानी आपको दूध लेना है कितना? आधा और आधा पानी, यानी आपको आधा दूध आधा पानी लेना है, मिलाना है। और दूध किसका लेना है? छागे यानी बकरी का। यानी अगर किसी को रक्त अतिसार है तो आपको क्या करना है? आधा दूध लेना है, उसमें उतना ही पानी मिला देना है। किसका दूध होना चाहिए? बकरी का दूध होना चाहिए। और किसमें प्रयोग करोगे? रक्त अतिसार में प्रयोग करोगे, डैट इज़ रक्त अतिसार अग्नि पेया। तो आपको ध्यान रखना, अब तक पाँच यवागु की बात कर ली। पहला शूलनाशक था, दूसरा मैंने आपको बताया था क्या कहते हैं गहराई और पाचनी था, तीसरा वात अतिसार था, चौथा पित्त श्लेष्मिक अतिसार था और पांचवा रक्त अतिसार था। लास्ट के तीन अतिसार थे, पहला क्या था? वातज अतिसार, दूसरा क्या था? पित्त श्लेष्मिक अतिसार, तीसरा क्या है? रक्तज अतिसार। रक्त अतिसार है तो क्या वो यूज करोगे? पयस से अर्धोदके चा छाजे। पित्त श्लेष्मिक तो क्या बोलोगे? शाल पन्नी प्लस पन्नी बला बिलवे। अगर वातज है तो लघु पंचमूल। शूलनाशक यवागु में क्या चाहिए? पंचकोल, पिपली, पिपली मूल, चव्य चित्रक नागरे। पांचवी में क्या है? टीवी सीडीडी, क्या कहते हैं? तक्र, बिल्व, चांगरेरी, ददित, धाड़िम। ठीक, सिंपल, खत्म बात। अपन बात करते हैं अगले की, डेट इज़ आमज अतिसार, ठीक है, आमज अतिसार। तो आमज अतिसार में आप क्या प्रयोग करोगे? तो देखिए आमज अतिसार, तो आपको नाम याद करना है दास। क्या नाम याद करोगे? दास। अगर आमज अतिसार की बताएगी तो क्या नाम याद करोगे? दास। डी से डाड़िम, ए से अतीस और एस से सौंठ। तो आम अतिसार में किसको यूज करोगे? दास को। किसको यूज करोगे? दास को। क्या बोलोगे? अगर तुम्हें आम अतिसार है तो तुम दास का प्रयोग करो। डी से डाड़िम, ए से अतीस, एस से सौंठ। मूत्र कृशंगनी, अगर किसी को मूत्र कृच्छ है तो क्या प्रयोग करोगे? गोखरू और भटकटैया। क्या प्रयोग करोगे? गोखरू और भटकटैया। गोखरू क्या बोलते हैं? स्वदष्टा, और भटकटैया को बोलते हैं कंटकारी। गोखरू क्या बोलते हैं? स्वदृष्टा, और भटकटैया को क्या बोलते हैं? कंटकारी। आइए चैट सेक्शन आज के लिए इतना ही। तो यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को?
सर नागरे को शुंठी भी बोल सकते हैं?
बिल्कुल, नागरिक को सुंठी ही बोलते हैं यार। मैं उतना डीप में नहीं जा रहा, एक के काफी सारे पर्याय हैं, काफी सारे नाम है, तो द्रव्य गुण की चीज इसलिए मैं नहीं बोल रहा कि इसको अपन काली मिर्च बोलेंगे मरीच को, या क्या कहते हैं आप जो नागरिक को उसको सुंठी बोलेंगे, तो अपन इसमें नहीं जा सकते, ठीक है। तो आपको ये बार खुद देख लीजिएगा, द्रव्य गुण की बात है। लेकिन मुझे ये बताइए कि आपको ये CHAPTER टू समझ में आ रहा है? अट्ठाईस यवागु थे, हमने छह सात यवागु आज पढ़ लिए हैं। कल मैं इन यवागु के बारे में आपसे बात करूंगा, ठीक है। चलिए तब तक के लिए टेक केयर, बाय।